चूँकि माननीय मुख्यमंत्री जिद पर केवल अड़े हुए हैं और इनके आजू बाजू बैठने वाले लिए शराब माफिया हैं। इनके राज में ये सब पुलिस लोग तो कमा ही रहा है, पुलिस पदाधिकारी तो करोड़पति अरबपति बन रहे हैं। ये मुख्यमंत्री चाहते क्या हैं? तुगलकी फरमान जारी करते हैं। सब शराब माफियों से इनकी सरकार घिरी हुई है और इनके लोग आजू बाजू बैठने वाले शराब माफिया हैं। तो ये चाहते क्या हैं? बिहार को बर्बाद करना चाहते हैं।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के गृह जिले में अब तक देखिए 11 लोगों की जहरीली शराब कांड से मौत हो गई है, जिसके बाद देखिए एनडीए के अंदर ही अब घमासान मच गया है। संजय जायसवाल की बात करें या फिर जीतन राम मांझी की, लगातार समीक्षा बैठक फिर से हो, इस पर बात की जा रही है। हमारे साथ जुड़ेंगे राजद के मुख्य प्रवक्ता विधायक Bhai Virendra. सर, क्या लगता है एनडीए में एक बार फिर से वही देखने को मिल रहा है? एक बार जीतन राम मांझी घटक दल है, हम के राष्ट्रीय अध्यक्ष है, वो कहते हैं फिर से अगर कृषि कानून वापस हो सकता है तो शराबबंदी क्यों नहीं? अब संजय जायसवाल भी यही कह रहे हैं।
निश्चित रूप से इस कानून पर समीक्षा होनी चाहिए, सर्वदलीय बैठक होनी चाहिए। चूँकि माननीय मुख्यमंत्री जिद पर केवल अड़े हुए हैं और शराब बंद नहीं है, खुलेआम हो रहा है, राजस्व की घाटा हो ही रहा है बिहार सरकार को, लेकिन बिहार को, लेकिन जहरीली शराब से सैकड़ों लोगों की मौत हो गई है। ये मुख्यमंत्री चाहते क्या हैं? तुगलकी फरमान जारी करते हैं और इनके आजू बाजू बैठने वाले लिए शराब माफिया हैं। तो ये चाहते क्या हैं? बिहार को बर्बाद करना चाहते हैं। इसकी समीक्षा होनी चाहिए और निश्चित रूप से जल्द से जल्द शीघ्रता शीघ्र समीक्षा करके शराब कानून पर पहल करना चाहिए।
कौन सी समीक्षा सर, एक बात समझ से परे है, एक दिन समीक्षा बैठक हुई, मैराथन बैठक हुई, इसमें क्या फैसला लिया गया? चौकीदार जमादार जो है वो जिम्मेवार होंगे, कैसी समीक्षा की बात हो रही है?
नहीं नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि जो कानून बने हैं उसकी समीक्षा पुनः करना चाहिए, पुनः विचार करना चाहिए और सर्वदलीय बैठक बुलाकर करना चाहिए। इनके राज में ये सब पुलिस लोग तो कमा ही रहा है, पुलिस पदाधिकारी तो करोड़पति अरबपति बन रहे हैं और रोज बन रहे हैं। रोज साफ, सब शराब माफियों से इनकी सरकार घिरी हुई है और इनके लोग आजू बाजू बैठने वाले शराब माफिया हैं, उनको तरजीह दी जा रही है।
बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने जेडीयू को एक बार फिर सुनाया है। आज उन्होंने सुबह में फिर से कहा कि आपकी पूरी प्रशासन की जिम्मेवारी होती है, प्रशासन क्यों चुप है, आखिर उनकी संलिप्तता होती है इसमें।
निश्चित रूप से सरकार के जब लोग रसूखदार लोग इसमें शामिल हैं तो निश्चित रूप से पदाधिकारी एक छोटे से सिपाही को सस्पेंड कर कर और ये लोग कहता है कि हम तीस मार खा हो गए हैं। बड़े पदाधिकारियों को सस्पेंड करें और डिस्चार्ज करें तब पता चलेगा कि इनके एसपी और डीएसपी को ये लोग क्या कर रहे हैं, लेकिन उनके तो रसूखदार नेताओं के रिश्तेदार लोग डीएसपी और एसपी हैं, तो कैसे सस्पेंड होंगे, डिस्चार्ज होंगे, उन पर कार्रवाई नहीं।
चलिए देखिए, Bhai Virendra थे, मुख्य प्रवक्ता हैं आरजेडी के और विधायक भी हैं, और इनका साफ तौर पे कहना है कि देखिए शराबबंदी कानून को लेकर के एनडीए के अंदर जो घमासान मचा है वो अब निकल कर सामने आ रहा है। एक बार फिर से सर्वदलीय बैठक हो इस पे और पुनः विचार किया जाए। फर्स्ट बिहार के साथ बने रहे।
तंत्र मंत्र के बादशाह, भारत के जाने माने सर्वश्रेष्ठ
गुरु खान जी।
मिलेगा हर समस्या का समाधान गारंटी के साथ।
मेरी बेटी की शादी के लिए बहुत से रिश्ते आते थे, पर कोई ना कोई अड़चन पड़ जाती थी। इसी वजह से मेरा पूरा परिवार बहुत परेशान था। बाबा जी की दुआओं से आज मेरी बेटी एक बड़े घर की बहू बनी।
भटको चाहे जहाँ, काम होगा सिर्फ यहाँ। ग्रह कलेश, कर्ज मुक्ति, प्रेम विवाह, जादू टोना, पति पत्नी में अनबन, सौतन या दुश्मन से छुटकारा, विदेश यात्रा में रुकावट, फिल्मों में प्रवेश और कोर्ट कचहरी जैसी समस्याओं का समाधान।
सभी समस्याओं का समाधान गुरु खान जी। अभी कॉल करें nine eight two one seven zero seven nine nine six.